हाव टू सॉल फ्लाई प्रॉब्लेम इवन दो पेस्ट इजिस मैनेजमेंट जो प्ले लिस्ट है इसमें आप जा सकते हैं विया मश्रूम में और इसमें अलड़ी इसमें बहुत सारे वीडियो बनाए हैं बट ओवरॉल बेसिक चीजे जो आपको ध्यान रखने चाहिए जिसके थुरू आप जो मश्रूम के फार्म में फ्लाई का प्रॉब्लम कर सकते हैं बेखे जो हॉट इन हुमिड वेढर होता है उस वक्षादा ये फ्लाई का प्रॉब्लम होता है चोटे चोटे काले मखी जो है बहुत जादा प्रॉब्लम करते हैं और दन देड भी पेस्ट अलग अलग प्रॉब्लम इस फार्म में जो समय समय पर मश्रूम आते हैं इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पड़ा इंपोर्टेंट चीज है रेगुलर्ली वाशिंग दा फार्म वाश यूर फार्म रेगुलर्ली हाइजीन अगर आप अपने फार्म में रेगुलर्ली फ्लोर को फर्ष को डेटाॉल से या फिर डिसिंफेक्ट टेंट से समय समय पर करते रहेंगे तो आपका जो फार्म है आसपास इर्द गिर्द अगर आप अपने मश्रूम फार्म के एरिया को साफ करेंगे तो आपके वहाँ पर वैसे ही बहुत सारे जो है पैथोजन नहीं आएंगे सड़े के लिए चीजे नहीं रहेंगी डेट डिकंपोज चीजे अग बहुत कम फेस करेंगे क्योंकि यह फ्लाइज के जर्मिनेशन होते कहां से हैं इस तरह के गंदे जगे से आते हैं यह सेकंड लिफ मश्रूम के जो फ्लाइज है वो मश्रूम में अलग प्रकार के अरोमा होता है जिसे एट्रैक्ट होके वहाँ पर एंटर करने की कोशिश कर सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज इसलिए हम लोग उस अरोमा को हटा दे इसलिए सबसे पहले तो आप एक रूल ही बना लेजिए चाहे मश्रूम के फार्मिंग में फ्लाइज रहे या ना रहे आप रेगुलर्ली एक गुड हैविट पालिए वन एमल नीम तेल को एक पानी में मिलाइए और फाइन नॉजल से इसको स्प्रे की जिए पूरे फार्म में स्प्रे कीजिए थोड़ा बोट स्प्रे मश्रूम के बैग्स के उपर भी गिरता है कोई दिकत नहीं है नीम ऑईल इस नेच्रुल तिंग विच इस नेच्रुल इंसेक्टिसाइड इससे म नेच्रुल हरवल तिंग्स जैसे की अद्रक का पिसा हुआ जो मिर्ची मिर्ची होता है मिर्ची का पाउडर इस तरह कुछ गरेलू नुसका पूरा चार्ट है मैं आपको पीडियाफ मुहाय करूंगा कि नेच्रुल कौन कौन से घरेलू चीज है जिसको आप पीस के अपना खुद का एक प्रदार्द बना सकते हैं जिसको आप रेगुलर लिए अगर फार्म में स्पे करेंगे तो आपको फ्लाई की प्रॉब्लम नहीं है कि उस पीडियाफ को डाउनलोड करने के लिए आप सीधा भी मश्रूम में में मेंबर्स ऑनली पेज में जाएए वहां पर आप भी मश्रूम हो रहा है या अपने मश्रूम लगा दियें खानी का जीज फ्रब्लम आने खाने का चीज़ है मश्रूम तो pest out our करता है क्या लगता है आपको वो केमिकल नहीं सक करेगा मश्रूम हम खाएंगे हमारे ग्रह को खिलाएंगे वी डॉंट वांट टो फीड देम एनी पॉईजन मश्रूम को तो जितना हो सके प्लीज और नहीं रखिए क्योंकि सबजी और सब्सक्राइब हम उसको अच्छा रख अगर आपके बस एक फार्म है तो दो फार्म में काम शुरू इस वाम को अच्छे से जितने कीट नाशक बजार में आते हैं जितने आपको पता है फॉर्मेलीन दीजिए ब्लीचिंग पार्डर से पूरा जिसको चूने से अच्छे से साफ कीजिए इंसेक्टिसाइट स्प् कर दे उसके बाद इसको थोड़े समाई के लिए हफ्ता दस दिन भी दिन खोल कर रहा कि अंटेल एनलेसिस के पूरी स्मेल खतम हो जाए फार्म में कोई प्रकार का स्मेल या बद्वू नहीं रहना चाहिए केमिकल्स का वरना मश्रूम नहीं हो गएंगे वहां माईसीलियम म तो फिर क्या आएगा ऑल्वेस इसलिए एक फार्म नहीं दो फार्म रखिए एक फार्म रखते भी है तो उसमें आपको गैब देना पड़ेगा वरना आपको माईसीलियम ही निकलेगा दीरे दीरे माईसीलियम मरने लगेंगे मखी की प्रॉब्लम आएगी आस पास से बहु जितने भी दिवार में हैं वहाँ स्प्रे करते हैं यह एर का जो वॉल्यूम है यहां पे भी तो बहुत सारे स्पोर्ज है जो हमें देखने रहे हैं इसको मानने के लिए आपको रूई में फॉर्मेल डी हाइट का थोड़ा थोड़ा ड्रॉप डाल के पूरे फार्म में अल जाएगा उसके बाद आपका फार्म हंडेट परसेंट साफ और आप इसमें फार्मिंग कीजिए देखिए फ्लाइ आएगा ही नहीं अब जो इंपोर्टेंट बात है कि जब भी आप यह सब केमिकल्स और हज़र्ट तिंग्स इस्तमाल करते हैं प्लिस ग्लव्स पहनिये मास ग्लास लगाईए ताकि आपके आँखों में फेस में मुह में कही भी यह केमिकल्स ना जाए यह केमिकल्स बहुत हामफुल होते हैं तो आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में आज हम बहुत ही एक इंपोर्टेंट विशे को डिसकस करेंगे लार्वा फ्लाइ प्रॉ आपके लिए हम आज का वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट है क्योंकि आप इस वीडियो से सिखेंगे के लिए जो लार्वा यह पैस्ट डिजीज है कितने प्रकार के पैस्ट हमारे मश्रूम फार्म को एफेक करते हैं और किस तरह से इनसे बचा जाए यह होते क्यों है और इनको अगर हो गया तो किस्तरे से रोखाट जाए चल रहे हैं यह जो पैस्ट लार्वा फ्लाइ प्रॉब्लेम इन मश्रूम फाम होता क्या एक्ष्यली पैस्ट मतलब कीडे यह काफी प्रकार के होते हैं मेली जो मख्या होती है पांच प्रकार के होती है और माइट्स माइट्स होते हैं मकडी के प्रजाती में आ जाते हैं कीड कि लिए अपने का जगा कहा हैं जहांबे गर्मी मिल जाए जहां पर फोड़ा सा इनको प्रिबंटकर करके रखने इनको कंट्रोल करके रखना हमेन बात किसी भी फार्मिंग मैं पैस कंट्रोल जो है बहुत कि इंपोर्टन चीज़ है अब देख सकते हैं कि किस तरह से यह एक मश्रूम फाम है मश्रूम है बहुत अच्छा प्रवेस्ट हो रहा है पर देखे इनके मश्रूम इस तरह से लाड़वे प्रवेश हो गए है हुआ यह था कि जब यह बैट बना रहे थे बैट बनाते वक्ति इनके यहां पर बहुत मख्या थी जिन्होंने वहां पर एंडे एक्स जो है उन्होंने ले कर दिया और वहां से अच्छे से लाड़वे निकल रहे हैं हर एक मश्रूम को देखिए इस तरह से हमां टुकड़े क करते हैं तो अंदर से सफेद सफेद लिविंग ऑर्गिनिजम जो यह मखी के बच्चे हैं यह जो लाड़वे हैं इससे यह होता है कि पहला तो एकदम फसल खराब हो जाता है फसल कम होने लग जाता है जितनी उगिनी चाहिए उपच कम हो जाती है सेकेंड यह मार्केट में बहुत प्रॉब्लिम होता है इसको सेल करने में दोस्तों जो फ्लाई है जो मखी है इन से हमेशा बचा के रखना अपने फार्म को यह है तो कई प्रकार के पर मेली यह जो सियारीड है यह बहुत परिशान करेगा यह देखिए इसके यह एंडे है यह जो एक्स है इस तरह के देखते हैं और इसके जो लाडवे हैं यह तरह से दिखता है यह भी एक बहुत कॉमन है कोबल डिया यह गर्मी में काफिय होता है इसके जो लाडवे से ब्लैक तलर के होंगे आपको अपने प्रॉब्लेम को समझना बहुत जरूरी है आपको हमेशा यह नजर रखना है कि कि प्रकार का जो है मक्ही है माइट है किस तरह का दिखता है आप आपके लिए हमने हमारा वाट्सअप चैनल बनाया हुआ है जहां पर अपने प्रॉब्लेम्स को पोस्ट कर सकते हैं आपको हमारे वेबसाइट का लिंक अवेलेवल है आप हमारे को संपर करें पर आप जितना यह होगा उस प्रकार का समस्या होगा आपके पाहम में क्योंकि हर एक मक्ही अलग-अलग वजे से आती है यह जो है देखिए लार्वा सैसिड यह काफी ज्यादा अगर जो स्ट्रॉ है जो भूसा है अगर बहुत ज्यादा गीला हो जाता है आप अकसर देखिएगा जो फू माइस से ओटोफिल यह आप यह तक मच्छर जैसी होते हैं पर बहुत छोटे होते हैं और यह जब अटक करते हैं मश्रूम की क्वालिटी एक दम खराब कर देते हैं तो उस तो गबराना नहीं है यह सब पार्ट और पार्सल ऑफार्मिंग है किसी भी फार्मिंग में प्रॉ ऐडर फैमिल और यह जब होते हैं में लिग क्या होता है कि अशाना था चाना क्स नहीं निकल रहे हैं या फिर मश्रूम जितने निकलने चाहिए उतरही नहीं निकल रहे हैं और जो मश्रूम के क्वालिटी करांव नौर्मली हम नहीं देख पाते हैं, human eyes can't see mites, पर यह अगर बहुत जादा हो जाए, एक ही जगे पर बहुत सारे इखटा हो जाए तो red, brown color के नजर आते हैं, और आप इसको lens से देख पाएंगे, और यह जो होते हैं, यह हमारे mycelium को directly नहीं खाने आते हैं, यह competing fungus को खाने आते हैं, तो इसका पहला तो यही निशानी है, इसका मतलब हमारा सबस्टेट है, वो अच्छे से स्टेडलाइज नहीं हो आए, इसी वज़े से माइट्स आये हैं, second एक और reason है कि देखिए, अगर हमारा farm पहले से साफ सुतरा नहीं है, पहले से उसमें मकडी है, कीड़े हैं, मक cleanliness, तो बहुत important है कि जो आपके mushroom farms है, जो आपके mushroom house है, उसको एकदम साफ सुतरा रखिए, bleaching powder के इस्तमाल करिए, पेस्टी साइट्स के बारे में, मैं लास्ट में आऊँगा, आपको ऐसे method बताऊँगा, जिसको आप continue कर स्प्रे करेंगे, before farming तो यह सब आएंगे ही नहीं, और before that याद रखिए, साफ सुतरे जेकर बहुत ज़रे वरना माइट्स तो आएंगे, जो मक्री टाइप के कीडे है, इसको हमेशा bleaching problem, bleaching से इसको problem है, आप इसको bleaching powder से एकदम अपने घर के surface को साफ रखिए, जो मिट्ती के परत है, उसको अच्छे से एकदम clean रखिए, और जो आपके farming equipment है, जैसे आप अगर straw को sterilize करने के लिए, steam chamber यूज कर रहे हैं, या फिर अगर अप केमिकल method यूज कर रहे हैं, उसमें अगर आपका जो straw को भिगोने का जो जगे है, या आपके जो भी farming equipment है, उस सब को साफ कीजिए, उसको disinfect करिए, हर प्रकार से उसको bleaching solution से द आपके ये ये बीटल बगा गया है, ये और दूसरे कीडो को खाने आता है, वो इतना भ्यानक अटक वाइस फार्म में, आप लाइब देखिए कितना अच्छा फूटिंग बॉड़ी है और ये किस तरह से एकदम खराब हो गया, ये मश्रूम देखिए, किस तरह से एकदम स बनती है, और फिर वो फर्दर फिर से अपने आपको मल्टिप्लाई करती है, तो ये एक साइकल है, इस साइकल को भी रोपना सिखाएंगे, ना हो इसके लिए क्या करना है, वो भी बताएंगे आपको, जहां से देखिए, ये तने छोटे-छोटे होते हैं, कि बिन-बिन करे आपको पूरे फार्म में गोवेंगे, और धीरे धीरे अंदरी अंदर आपके मश्रूम को खोकला करेंगे, दोस्तों आशा करता हूँ, अभी तक तो आपको समझ में आगया होगा कि ये जो पैस्ट है, जो पीड़े हैं, ये कितने भी आनक होते हैं, और कितना ज्यादा प् खाते हैं, ये आप मारी जो मश्रूम होती है, फंगस है, उसकी फूटिंग बॉड़ी जो ही वही मश्रूम है, तो मुसका मैसिलियम है, शाक्षात जो मश्रूम में उसको ये खाता है, ये उसका मेन भोज़न है, सेकेंड ये मैंने जैसे पहले बताया आपको गर्म जगे, और जहां मौस्य अरिया होते, हम पहोंपे यह आता है, हम आपको मल्कीप्लाई करता है, वहांपे आपने अग्स लेग होग है, और इन सब जगों से इसको बचाया जा सकता है, पर ऊसको बचाने के लिए, आपको पहले तो जो एवोड करना हुआ, अगर देखिए पाम में अनाइजिनिक कंडिशन है तो यह और ज्यादा आएंगे इंप्रॉपर स्टेरिलाइजेशन अगर आपने स्टेरिलाइज करने का अभी भी मेथड आपको नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन में आप लिंक देख लिजी केमिकल स्टेरिलाइजेशन हो यह स्ट्िंप जरुई है वह को प्रापर मेधड पता हो कई भार आपको पहले सी स्टेट के साथ बहुत सारे अलग अलग मैथड है जिस्सवा को पहले सी अपने सब्स्टेट को एकदम बढ़िया से प्रॉपर लिस स्टेरिलाइज करना है कई अगर आपने सब्सक्रिवाब ब्लैक पंगस लगा वा था उसमें या श्मैल आ रहा था बहुत ही नरम तरेका का आपका भूसा था या जो भी आप चाहे जो भी उसकरें आप चाहें पैड़ी स्ट्रॉ करें योज या फिर सौडस्ट करें जो भी आप सब्सक्रीट उसकर रहें अगर वह पहले से खराब है चड़ाव आया उसमें पहले से ही अगर आपके मक्ही मच्छा लगे हुए तो यह बहुत ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम है एक और जो बहुत ही इंपोर्टेंट चीज है जो कि अक्सर हम इग्नोर कर देते हैं हमारे मश्रूम के आसपास पास कोई भी प्रकार का वाटर पानी पड़ा हुआ है कि अगर है तो उसके लिए प्रेकर ना पड़ेगा ऐसे प्रेकर ना बचे आपको क्लीनेस मेंटेंग करना पड़ेगा और कुछ बाते हैं जैसे सीजनल फैक्टर्स यह भी मैंटर करता है जैसे फेबरेरी में काफी टाइम में या फिर काफी काफी अ आस पास की कटिंग होती है जब अलग अलग फसल होगी तो वह मिक्स करना है और उसको जो है अच्छे से पूरे वाय है किजिए अभी इसको मिट्टी में उसको आप करगए और जितने अबके फार्म एक्प्मेंट से वहां पेस्प्राय हैं जहां ङम 가자 बैट सक्षिप्र से बाव transfers किये जहां बोसे की cutting होती है आसपास किजिए किसी भी प्रकार से आपको ये maintain करना है कि आपके जो एरिया है वो एक गम clean है तो फॉर्मेलडी है जो है बहुत अच्छा disinfectant है इसका आप इस्तमाल किजिए चार गोल्डेन रूल है थे सबस्टेट थारड़ी सेनिटाइजर और हाईजीन इस इस इसा ना हो कि वही पुराना कपड़ा गंदे चूते लेगे हम बार बार गोस रहे हैं दुनिया वर के कीड़े मकोड़े हमारे साथ ही बटक रहे हैं ऐसा नहीं होना चाहिए हमें भी बिल तो आपको समझ जाना है कि अभी क्लीन करना बाकी है इसी भी प्रकार का वेस्ट पड़ा है पुराने फार्म का मश्रूम का टुकड़ा पड़ा या आस पास में एक और फार्म है वहां कम आईसीलियम जमीन में बिख्रा हुआ है या फिर वही मैंने जो बताया वाटर कंटे देखिए एक ऐसा मेथट है जो आपको फॉलो करना है इससे यह होगा कि आपके नॉर्मली मश्रूम बैट्स में अगर किसी प्रकार से सीजनल फैक्टर हो और अलग-अलग फैक्टरों के वज़े से अगर आप किसी भी काराण से हर चीज करने के बाद भी अगर नहीं उसको कंड्रोल कर पा रहे हैं तो अब यह गोल्डेन रूल के बाद का रूल है सॉलेशन और क्योर स्प्रे मेथट जस्ट बिफोर कल्टिवेशन बिगेंस इसमें आपको क्या करना है जो मश्रूम फार्मिंग हमारी शुरू होती है जस्ट शुरू होने से पहले आपको उससे पह पचल इसको फर्टीलाइजर शॉप में मिल जाएगा आपको जो है नीम ओयल यह बहुत ही अच्छा नेचरल फेश्टी साइड है इसका तो नेक्स रूल बहुत-बहुत-बढ़ा रूल है इसका बहुत-बढ़ा यूज है मैं आप तो नेक्स स्लाइड में बता हूँ गा प वहाँ पर तरह तरह के problem आ रहे हैं वहाँ पर अच्छे सा आपका फालन नहीं होता है जब यह बैग लगाते हैं तभी मक्ही आ जाती है लार बार लाता है देन यूज इस एक्षिली होता है कि मैंने आपको पहले दिखाया कि जो मक्ही आ होती है वह बहुत टाइप को दीजें कुछ मक्ही होते है किसी एक दवाई से मरती है कोई दूसरे दवाई से मरती है एक प्रकार का इंसेक्टिसाइड होता है वो इसके नर्वस सिस्टम में पहले से हमारे वहां पर मौजूद है हमें पता नहीं है जब हम फार्मिन करते हैं तब वह उबर के आ जाते हैं इसलिए हमें बाई डिफॉल्ट इन प्रकार के अलग-अलग यह जो है पेस्टिसाइड लेकर आना है एक्षिली इन सेक्टिसाइड है और इसको हमें कैसे इस् करते हैं इसी रेशियों में और शोनियाग में नहूंच ह्जिख कर रिखं़ एपशेड़के स्यम्हों पार्मिन को अंदर बाहर जहां पर आप स्च्ट्रॉज कर रहे हैं घ क्य 파 vaccin के याद रखिए ध्यान से यह मश्रूम फार्मिंग शुरू करने से पहले का स्टेज है अभी हमने बैक बनाना नहीं शुरू किया अभी विल्ragen ब्ज़ को विगोना नहीं शुरू किया अब हमेड है कि घिटिंग कर चुके अभी फोस्निग करना है यह Ос division क्योंट आए उसको काफियात कम पहले दिन आपको नेक्स डे में फिर से आपको जाना है फाम में फिर से नीम ओयल में इस बारा महाल अलफा मेथरीन यूस करना है यह दो एमयल एक लिटर पानी में इसके बाद जो भी नॉर्मल आसपास मच्छर मक्खी कीड़े मकोड़े जो भी सबके सब को मरे वे मिलेंगे अब मेन होता है कि हाँ चलो हमने कीड़े मकोड़े मारत हो दिये फर इसको मेंटेन भी रखना हो अब मेंटेनेंस कैसे करें और नेक्स्ट जब हमारी फार्मिंग शुरू हो जाती है तब जो बाहर से जो हमारे यहां पर मक्खी आती है उसको कैसे हम प्रोक देखिए एक स्प् स्पर्मिंग कर रहे हैं सो दोसो पांत सो दो आजार पांच हजार बेड़ का अपका है या फिर अब बड़ा बटन मश्रूम का पाम है जो भी है में किटे हैबिट तु स्प्रे नीम ओयल नीम जो है देखिए पहली बात पर हैं कि और गेनिक होता है इससे हमारा जो पैस्ट बहुत हद तक कंट्रोल हो जाता है इससे हमारे शरीर को भी कोई नुकसान नहीं होना है सेकंडली मश्रूम को को नुकसान नहीं होता है जो पैस्टिसाइड होते हैं यह कभी भी मश्रूम जब उगने लग जाते हैं तब हम नहीं स्प्रे करेंगे क्योंकि जो मश्रूम होत पहले बात पेस्टिसाइड देते ही वो मश्रूम खतम हो जाएंगे वो मश्रूम सुख जाएंगे सेकेंडली वो खाने की चीज़ है मश्रूम जो है जो भी एर में रहता है वो सब एब्सॉफ करता है किसी भी प्रकार से जब हमारा फसल बनने लगता है जब हमारा मश्रूम ओगने लग गया तब नीम उयल के इलावा कुछ नहीं रह सकते हैं अगर आपने उसके लावा कोई और चीज़ प्रे किया तो वह जहर हो जाएगा तो हम करी नहीं सकते वैसा तो क्या करें देखिया आपने पहले एक तो सा को भी इंसेक्टिसाइड है साइफर मेथिन, अलफा मेथिन, देल्डर मेथिन से स्प्रे करना है उसके बाद अब आप फार्मिग शुडू कर किजिए डेली डेली आप बैक्स बनाएंगे उसको हैंग करेंगे और उसका वेट करेंगे नो मेटर वट आपको डेली नीम उयल मेरे नीम वाइल क्या करना है 5 mm यं कैसे जैसे हमारे बजले किया जाता है हалका पूरे प्ली बैट के उपर कीजिए जमीन यस कर समय होता है नीम यही जो है लेन के तरह काम यह काम करता है जो तरह तरह के इंसेक्ट होते हैं जो अलग अलग प्रकार आउय नहीं से बाइन गी अब इसके बाद एक और बात अगर बाइचांस आपके फार्मिंग अभी चल रही है और आपने पहले से सारे प्रिकुर्शन नहीं लिए थे और आपके बैग में लारवा है वो नीम वायल स्प्रेड करने के बावजूद नहीं जारें करते रहने से लारवा का सॉलिशन बहुत कम हो जाएगा अगर बहुत हाई लेवल का आपके वहां पर मख्या चुकी है प्लाई नहीं जा रहे हैं तो आपको थोड़ा पेस्टिसाइड भी इसकमाल करना पड़ सकता है इसमें आप यह करिए निम जो है पाच अमल और यह कि प्रॉब्लिम देख रहा है जहां पर आपके लारवा चलते हुए नज़र आए वहां पी यहां गया है लारवा लग गया है मख्या और पहले तो नीम और करने से करने से 21 नहीं जा रहे है तो ही एकर आपको इंजेक्ट कर ना है नहीं करना है आप नहीं करने से जब मैंना बताया प्रेय कभी नहीं करना है अगर मिश्रूम बैक में मुश्रूम निकलने लग गए है तो इसे लुग किसे ओ करेंगे तो आपका 99 परशन गेरनटी है कि को कोई प्रॉब्लिम नियागा एवन दो अगर उसके बाद भी प्रॉब्लम आता है फिल फ्री टू कॉंटेक्ट कर सकते हैं एक इंपोर्टेंट जीज है डम मैनेजमेंट लोग क्या करते हैं एक बार मश्रूम फार्मिंग हो गए उसको वही पर हैंगिंग करके रख देते हैं यह बहुत गलत प्रैक्टिस है आपको मश्रूम हो गया है फूटिंग खतम तीन चार फ्लशिंग जो मिलने थे मिल गए उसको प्रॉपर उसको डिकंपोस कीजिए उसको प्रॉपर किसी जगे पर स्ट्रैक कीजिए उसको ढख्य रखिये उसको भी फॉर्मेलीन बगर से प्रिक्शन ना फैले उसको आप अच्छे से अच्छा वर्मी कंपोस्ट बनाई है ना पर उसको फैला के नहीं रखना है और जो मश्रूम फाम है एक बार खतम हो जाए तो उसको तुरंट का तुरंट स्टेडाइस की तो फिर से ब्लीचिंग से पॉर्मिलीन से अलग- करता हूं कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा अगर आपकी कोई भी मदद हो पाती है हमारे चैनल से अगर आपको अच्छा लगता है और चाहते हैं और इस तरह से आपके लिए कंटेंट बनाते रहें तो सब्सक्राइब कीजिए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक मिलेंगे फिर बहुत ज़ली अगर आप कभी किसी बैग में लारवा देखेंगे इनिशल स्टेज में लारवा देख जाता है द्यान से नोटिस करेगेगा वाइट कलर का लारवा रहेगा या फिर कुछ पुराने फांज रहते हैं जहां पर मक्यों की प्रॉब्लिम आती है ब्लैक कलर की फ्लाई राती है वो उड़ती रहेगी वो आपके माइसीलियम को यह अटेक करेगी तो एक बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम है इसका सॉलूशन मैं बता रहा हूँ आपको यह सॉलूशन बनाना है एक लिटर पानी में 5 ml नीम ओयल 5 ml नीम ओयल यह नीम ओयल किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं ज्यान से पढ़िए इसमें क्या लिखा हूँ है यह नीम ओयल आपको लेना है प्लस उसमें 2 ml साइफर मेथरीन यूश करना है यह है ज्यान से देखिए साइफर मेथरीन 10% EC यह 2 ml यूश करना है और नीम ओयल 5 ml यूश करना है दोनों को एक साथ 1 लिटर वाटर में अच्छ लिटरी मशीन के द्वारा साथ ही साथ इंजेक्शन बनाई है एक इंजेक्शन लेकर आई है इंजेक्शन को उस पानी को लेकर जिस जगह पर फ्लाई है बैग में विबिन जगह पर पुश कर देना है नीम ओयल साइफर मेथरीन का जो सॉलूशन है उसको बैग में आप इसी के फाम में फ्लाई का प्रॉब्लेम हो रहा है लागातर सेवें डेस यह सॉलूशन स्प्रे करते रहना कर में कि वह फ्लाई वापिस से अपियर ना हो पाए और जिन जिन सिलिंडरों को एफेक्ट हुआ है उन्हों सिलिंडरों में इंजेक्शन से पुश करना है ठीक है दन्यवाद कर दोग कर दो सबन्दो कर दोगिसका घ्रक वाजसन प्राइब कर दोगे। प्रप्रस्टारी टूरते को टूर को नहाँ है कर से बहा टुड़ में आपा आपाइब नहां कर दो भींग़ जाने कर दो सिर्कार्णें। कि एंड कि एंड करें कि एंड करें लाशो बाओ, लाशो खुरिये तोड़ा, प्याखा रमगा, हbungोगा अवाम, क्याया जड़ा रखा रुदा रखा, जड़ा यहाँ उरो घटा हुआए है, प्राइगा जड़ा बाई झाल फ्रों को कर दोड़ा, तो कि एक बाई जड़ा है, तो मैं आड़ा है, बाई तो ज़ आपको पुआ है पुआ है... झाल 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 झाल